Hello friends, day by day with Chitra में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे हम ऐसी दाल जिसमें हम किसी भी दाल का यूज़ नहीं करेंगे। उसके लिए ये देखिए भगोना लिया है, उसमें हमने पानी डाल दिया है एक डेढ़ गिलास, और एक कटोरी हमने ये मटर ले ली है। इसको हमें दो मिनट के लिए बस इस तरह से देखिए बॉईल कर लेना है। बहुत जल्दी से बॉईल हो जाती है। इसके बाद इसको हटा लेंगे गैस से और एकदम ठंडे पानी में डाल देंगे। इसमें हमने थोड़े से आइस क्यूब डाल दिए हैं क्योंकि इसका प्रोसेस रुक जाए, एकदम गलानी नहीं है लेकिन हल्का सा बॉयल हो जाए, बस ये उतना करना है। इसके बाद में ये देखिए उसका पानी निकाल के और मिक्सी जार में डाल देंगे। इसको हमें पीस लेना है। उसमें हरी मिर्च डाल देनी है, दो लहसुन डाल देना है चार पांच, और देखिए अदरक डाल दिया एक इंच, और इसका हमें पेस्ट बना लेना है। अगर पीसने में थोड़ा सा वो लगे तो पानी डाल लें आप एक दो चम्मच, और आराम से पीस जाएगी क्योंकि मटर बॉयल है। इसके बाद में ये देखिए हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें हम ये देखिए सरसों का तेल डाल देंगे। आप इसमें घी डालना चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से पका लेंगे और ये जीरा डालेंगे और कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे, तेज पत्ता, बड़ी इलायची, काली मिर्च और दो लौंग। और ये देखिए प्याज ले लिया, दो प्याज ले लिया, उनको बारीक चॉप कर लिया है और कलर चेंज होने तक हमें उनको पका लेना है इस तरह से। ये देखिए कलर चेंज हो गया है। तब हमने एक टमाटर ले लिया है, उसको चॉपर में अच्छे से चॉप कर लिया है, इसको डाल दिया है। इसको हमें अच्छे से गल जाने तक पका लेना है। इसमें हमें नमक डाल देना है, उससे हमारा टमाटर जो अच्छे से गल जाएगा और बहुत अच्छी हमारी ये दाल तैयार होने वाली है जिसमें हम किसी भी दाल का यूज़ नहीं करेंगे, पर वाकई आप जब खाएंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है। ये देखिए ये एकदम से हमारा प्याज और टमाटर पक गया है। इसमें कुछ आ, मसाले डालेंगे, हल्दी डालिए और एक चम्मच धनिया डालिए, बस। इसके अलावा और हमें कोई मसाले नहीं डालने हैं। इनको हमें अच्छे से पका लेना है मसालों को। आ, ये देखिए एकदम तेल छोड़ दिया है मसाले ने, मतलब हमारी हल्दी और धनिया सब पक गया है। इसके बाद हमने जो मटर अभी पीस के रखा था वो हमें इसमें डाल देना है और ये प्याज और टमाटर का जो पेस्ट था उसके साथ में हमें ऐसे मिक्स कर लेना है और जार में कुछ पानी डाल के उसमें हम डाल देंगे और इसके बाद में इसको दो मिनट हमें अच्छे से पका लेना है। इसके बाद इसमें हमें पानी डाल देना है। पानी हम गर्म यूज़ कर रहे हैं और उतना पानी आप डालें जितनी दाल आप चाहते हैं बनाना, उस हिसाब से हमने लगभग एक गिलास डेढ़ गिलास के करीब इसमें पानी डाल दिया है। और हमें ये देखिए हमें लग रहा है कि थोड़ा पकने के बाद ये हमारे लिए सफिशिएंट होगी। दो चम्मच हमने इसमें से मटर बचा लिए थे, वो हमने इसमें डाल दिए हैं। थोड़े से वो इसके साथ पक जाएंगे, थोड़ा सा क्रंच आएगा उनका। और ये देखिए और ढक देंगे हम इसको पाँच मिनट के लिए। और बस हमारी जो दाल है, इसको हम दाल कहें सब्जी कहें, जो भी कहें कि टेस्ट इसका जब आप खाएंगे तो वाकई एकदम दाल वाला आने वाला है। बहुत ही अच्छा ये बनेगा ये, एक बार आप बनाएंगे तो बार बार बनाएंगे। ये हमारी देखिए दाल एकदम तैयार है, ये देखिए, और एक लग रही है ना एकदम यमी सी। तो अब इसको हम एक छौंक लगा लेते हैं। तो गैस पे हम ये देखिए पैन रखेंगे, उसमें घी डाल देंगे। हम देसी घी का छौंक लगा रहे हैं। इसके बाद में जीरा डाल देंगे, इसमें हम खड़ी हुई लाल मिर्च डाल देंगे, बड़ी वाली ये देखिए। इसके बाद में इसमें हींग डाल देंगे हम। हींग का टेस्ट इसमें अच्छा है क्योंकि मटर है तो हींग ज़रूर डालें। और कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है एक चम्मच, इससे जो हमारी दाल है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाएगा। आप एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई करें। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और अगर अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। हम इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। ये देखिए, और हरे धनिया से डेकोरेट कर देंगे और तैयार है हमारी यम्मी सी दाल। खाएं और खिलाएं और हमें कमेंट करें। Okay friends, bye bye.